Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. Abhilasha kitchen में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी डिश। आज हम यहाँ पर मटर की कचौरी बनाएँगे। ये कचौरी सभी को बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम देखते हैं मटर की कचौरी के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं मटर की कचौरी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। मटर की कचौरी तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप मैदा ली है। ये मटर हैं, ये हरे वाले मटर हैं। आप यहाँ पे फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं, लेकिन अभी मार्केट में हरे मटर काफ़ी आ रहे हैं, तो आप हरे मटर की कचौरी बनाएँ तो बहुत ही टेस्टी कचौरी बनेगी। दो बड़े चम्मच तेल, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच सौंफ पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच अमचूर पाउडर। यहाँ पर मैंने दो लौंग, तीन चार का, तीन चार काली मिर्च और एक इंच छोटे दालचीनी के टुकड़े को मैंने दरदरा कूट के रख लिया है। आधा से भी कम चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, वन फोर चम्मच हींग, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। दो हरी मिर्च मैंने बारीक काट के ले ली है। आप यहाँ पे हरी मिर्च अगर डालना पसंद करें तो ही डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। और ये हरा धनिया। और कचौरी तलने के लिए तेल हमें चाहिए, जो मैंने गैस पर बिल्कुल स्लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मटर की कचौरी बनाने की शुरुआत करते हैं। कचौरी तैयार करने के लिए यहाँ पर हम मैदा में सबसे पहले नमक डाल देंगे और ये अजवाइन जो हमने ली थी वो हम अजवाइन डालेंगे, तेल डालेंगे और अब हम इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो हमें मोरन इतना मिलाना है कि हम मैदा को इस तरीके से हाथ में लें तो अच्छी तरीके से बाइंडिंग हो जानी चाहिए। पर मैंने तेल को अच्छे तरीके से मैदा में मिक्स कर लिया है और आप एक बार इस तरीके से हाथ से करके देखें तो मैदा अच्छी बाइंड हो रही है। आप यहाँ पर तेल या घी किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे और मैदा का एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। मैंने मैदा का एक सॉफ्ट डो बना के और रख लिया है। मैदा को न मैंने बिल्कुल हार्ड किया है और न ही बिल्कुल सॉफ्ट किया है। जैसे हम डेली में रोटी बनाते हैं उस हिसाब का ही मैदा का आटा लगा के हमें रखना है। कि हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे।
इसको ऑयल लगा के और 15 से 20 मिनट के लिए हम आटे को सेट होने के लिए रख देंगे। कचौरी बनाने के, कचौरी बनाने के लिए आटे को हमने सेट होने के लिए रख दिया है। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हमने जो ये हरे मटर के दाने लिए थे, उनको हम दरदरा पीस लेंगे और इनका एक पेस्ट तैयार करेंगे। हमें इनको ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हमें इनको थोड़ा मोटा मोटा ही पीसना है और हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। देखिए, यहाँ पर मटर को मैंने बिल्कुल दरदरा पीस के और रख लिया है। इसमें कुछ कुछ मटर बिल्कुल साबुत हैं और कुछ मटर के टुकड़े हो गए हैं। अब हम तैयारी करते हैं स्टफिंग की। इसके लिए मैंने एक फ्राई पैन लेके गैस ऑन करके रख दिया है और इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। साथ ही हमने जो हरी मिर्च ली थी उनको डालेंगे, हींग डाल देंगे। तो अदरक और मिर्ची का पेस्ट बना के रख रखा था वो डाल देंगे। अब हमने जो मटर का पेस्ट बनाया था वो हम डालेंगे। पेस्ट में हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर, जीरा पाउडर डालेंगे, अमचूर पाउडर डाल देंगे और इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो देखिए, मसाले को भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए हैं। आप लोग देख सकते हैं कि ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है, ये कढ़ाई से भी बिल्कुल नहीं लग रहा है। तो इस स्टेज पे आके हम इसमें गरम मसाला मिलाएंगे। काली मिर्ची, लौंग और दालचीनी का जो हमने दरदरा पाउडर बना के रख रखा था उनको मिला देंगे और एक बार अच्छी तरीके से इनको मिक्स करेंगे। स्टफिंग लगभग ठंडी हो गई है। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक यहाँ पर मैंने सबसे लास्ट में ऐड किया है क्योंकि गरम-गरम में हमें नमक के टेस्ट का पता नहीं चलता है। तो फ्रेंड्स, एक बार आप मसाले में नमक को थोड़ा सा टेस्ट करके देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, एक बार आप मसाले में नमक को टेस्ट करके देख लीजिए। अगर नमक कम हुआ तो हमारी कचौरी का स्वाद बिल्कुल बिगड़ जाएगा। अब हमें क्या करना है कि इस स्टफिंग की हमें छोटी-छोटी मसाले को थोड़ा-थोड़ा सा हाथ में लेके और हमें छोटे-छोटे से बोल बना के और इस तरीके से रख लेने हैं। आप इस बात का भी ध्यान रखें कि मसाला अच्छी तरीके से बाइंडिंग हो पा रहा है या नहीं। अगर आपका मसाला अच्छी तरीके से बाइंडिंग नहीं हो पा रहा है तो आप यहाँ पर एक उबला हुआ आलू मैश करके और डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी स्टफिंग की बॉल्स बना के रख ली हैं। यहाँ पर मैंने स्टफिंग को टेस्ट भी किया था, बहुत ही अच्छा मसाला बनके तैयार हुआ है। तो आप इस तरीके से स्टफिंग बना करके और तैयार कर लीजिए।
अब हम आटे को चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आटा बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो गया है। अब हम आटे की भी लोइयां बना के तैयार कर लेते हैं। को दोनों हथेलियों के बीच में रखेंगे और इस तरीके से जैसे हम फुल्का बेलने के लिए लोई बनाते हैं, उस हिसाब से हम एक लोई तैयार कर लेंगे। उस हिसाब से हम एक गोल लोई तैयार कर लेंगे और इस तरीके से दोनों हथेलियों के बीच में रखेंगे। और अब हम दो चारों उंगलियां बाहर और अंगूठे को बीच से प्रेस करते हुए हम इसकी एक कटोरी शेप देंगे। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने इसको कटोरी के आकार में बना लिया है और अब मैं इसमें स्टफिंग रख दूंगी और इसको इस हिसाब से स्टफिंग को अंदर दबाते हुए और इसको बिल्कुल अच्छे से हम जॉइंट करेंगे। और अब हम इसको इस तरीके से तरीके से बंद कर देंगे। और ये जो जॉइंट हुआ है उस वाले पार्ट को, ये जो जॉइंट हुआ है उस वाले पार्ट को हम तोड़ के अलग रख देंगे ताकि यह जॉइंट बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स हो सके। और ये देखिए, ये राउंड शेप में कचौरी बनके तैयार हो गई है। अब हमें क्या, हाँ, अब हम क्या करेंगे कि इसको हथेली से थोड़ा सा प्रेस करते हुए इस तरीके से हम कचौरी का शेप दे देंगे। आप इसको ज़्यादा न दबाएं, नहीं तो कचौरी फट सकती है और मसाला बाहर आ सकता है। ये देखिए, कचौरी आप अपने मन मुताबिक छोटी या बड़ी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कचौरी बनकर के तैयार है। इसी तरीके से हम इन सभी लोयों की कचौरी बना के तैयार कर लेंगे। बड़ी ही सावधानी से करें, नहीं तो यह तेल में जाने के बाद में खुल जाएगी। आपको कचौरी बनाने का एक दूसरा तरीका मैं और बताती हूँ। अगर आप इस तरीके से हाथ से इसे राउंड शेप में या कटोरी शेप में दे पाएँ तो ज़्यादा सही है, नहीं तो आप इसे एक पूड़ी की साइज़ में बेल लीजिए। ये देखिए, इसका गोल राउंड बना के आप इसे बिल्कुल गोल साइज़ में बेल लीजिए। इसे हाथ में रखें और एक स्टफिंग की बोल को हमें इसके बीच में रखते हुए इस तरीके से सारे जॉइंट्स को अच्छी तरीके से मिलाएं। लेकिन बस हमें इस बात का ध्यान रखना है कि इस जॉइंट को हमें बिल्कुल अच्छी तरीके से मिलाना है ताकि तेल में जाने के बाद में कचौरी जो है वो खुल नहीं सके। इस तरीके से हम इसको राउंड राउंड घुमा करके और तोड़ के और अलग रख देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, यह तरीका भी बहुत अच्छा है। आप इस तरीके से भी कचौरी बना सकते हैं। को तलने के लिए यहाँ पर मैंने तेल को बिल्कुल लो फ्लेम में गरम किया है। मैंने इसको बिल्कुल हल्का गरम किया है क्योंकि हमें कचौरी को तलने के लिए बिल्कुल हल्का गरम तेल चाहिए, जिससे कि हमारी कचौरी अंदर तक तल सके। तो हम देख, हम एक बार तेल को चेक कर लेते हैं। इसके लिए हम आटे की एक छोटी सी लोई डाल के देखेंगे। ये देखिए, ये धीरे धीरे तल करके और ऊपर आ जाएगी। इसका मतलब हमें जो कचौरी तलने के लिए टेम्परेचर चाहिए तेल का, वो परफेक्ट है। अब इस ऑयल में हम धीरे धीरे करते हुए एक एक कचौरी डालेंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि कचौरी धीरे धीरे तेल में तली जा रही है। इससे क्या होगा कि ये कचौरी का अंदर का पार्ट जो होता है वो भी अच्छी तरीके से तल जाएगा और कचौरी बहुत ही अच्छी, बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होगी। कचौरी सभी की बहुत फेवरेट होती है। यह बहुत ही अच्छा एक स्ट्रीट फ़ूड होता है। तो आप इसे बाज़ार में नहीं खा के घर पे बना के खाएँ तो यह बहुत ही हेल्दी और बहुत ही अच्छा रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, कचौरियों का कलर ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। हम एक बार गैस की फ्लेम को थोड़ा तेज कर लेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम सेक लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सारी कचौरी बिल्कुल अच्छी तरीके से तल करके और तैयार है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। पर बहुत ही करारी और बहुत ही खस्ता कचौरी बनके तैयार हुई है। एक कचौरी मैं आपको तोड़ के बताती हूँ। ये देखिए, यह बहुत ही क्रंची है। ये देखिए, आप इसको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे इस रेसिपी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपनों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.
Screen के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.